नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त हर्ष और आप सभी का स्वागत है mr.growth यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, मेरे पास कई फ्रेंड्स के कमेंट आए कि सर अमेजन ऑडिबल्स का ट्रायल किस तरह से cancel कर सकते हैं, क्योंकि अगर नहीं cancel करेंगे तो आफ्टर वन मंथ अपने आप एक सौ निन्यानवे रुपये आपके क्रेडिट या डेबिट कार्ड में से कट जाएंगे। तो इस वीडियो में आपके साथ यही शेयर करूंगा कि आप बड़ा ही सिंपली अपने इस फ्री ट्रायल को cancel कर सकते हैं जब भी आप करना चाहें। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक काफ़ी अच्छी चीज़ बताना चाहूँगा कि रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाया था, अगर आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है और आपको एक अच्छा एंटीवायरस चाहिए तो एक बारह सौ निन्यानवे रुपये वाला जो एंटीवायरस है बिल्कुल फ्री मिल रहा है। ये वीडियो है और इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप चेक कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं ऑडिबल्स का मेंबरशिप cancel करने के लिए आपको क्या करना है। सिंपली आपने गूगल में जाना है, वहां पर आपको audible एंटर करना है। एंटर करने के बाद audible डॉट इन वेबसाइट आ जाएगी फर्स्ट नंबर पर, आपको इस पर क्लिक कर देना है। वेबसाइट के ओपन होने के बाद आपको सबसे ऊपर थ्री लाइंस दिखेंगी, आपको इस पर टच करना है। यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा साइन इन का, आपने इस पर क्लिक कर देना है और अपने सेम उसी अकाउंट से आपने साइन इन कर लेना है जिस पर आपने फ्री ट्रायल लिया हो। तो मैंने अपना यूजर नेम पासवर्ड एंटर कर दिया है, फिर मैं साइन इन पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद दोबारा से आपको वही थ्री लाइंस पर क्लिक करना है जैसे ही आप अपने अकाउंट को ओपन कर लेंगे। इसके बाद आपको देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सेकंड नंबर पर माई अकाउंट का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको फर्स्ट ऑप्शन दिखेगा व्यू मेंबरशिप डिटेल, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए कोई भी cancel करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो आपने क्या करना है, डेस्कटॉप मोड में इस पेज को ओपन करना है। उसके लिए आपको सबसे ऊपर थ्री डॉट्स दिखेंगे, तो आपको ब्राउजर के थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा डेस्कटॉप साइट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद अब मैं आपको जूम करके दिखाता हूं। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन लिखा आ गया है cancel मेंबरशिप, तो आपको cancel मेंबरशिप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे कि no thank you continue cancel या फिर कीप मेंबरशिप। अगर आप अपनी मेंबरशिप रखना चाहें तो आप मेंबरशिप अपनी रख सकते हैं, अगर आप अपनी मेंबरशिप को cancel करना चाहें तो नो थैंक्स कंटिन्यू कैंसलिंग वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए आपसे रीज़न पूछा गया है आ, कि आ, किस वजह से आप अपनी मेंबरशिप को cancel करना चाहते हैं। तो देखिए इसमें से आपको जो भी अपना रीज़न हो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल मेरा कोई ऐसा रीज़न नहीं है तो मैं अदर रीज़न लिख के यहाँ पर cancel मेंबरशिप पर क्लिक कर दूंगा। तो देखिए लिखा आ गया है थैंक्स फॉर योर फीडबैक और इसके बाद आ, सबसे लास्ट में फिर लिखा हुआ है cancel एनीवे, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो अब देखिए जब मैंने सेम अपने वही प्रोफाइल को ओपन किया तो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है स्टार्ट मेंबरशिप का, यानी कि इस तरह से आप बड़ा ही ईजिली अपने ऑडिबल्स के फ्री ट्रायल मेंबरशिप को cancel कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा ताकि जो भी किसी यूजर को इस तरह की परेशानी आए वो भी इस वीडियो को देखकर उसकी हेल्प हो पाए। और इसके साथ ही अगर आप पहली बार mr.growth यूट्यूब चैनल की इस वीडियो को देख रहे हैं तो साथ में क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो बनाकर आप सबके साथ शेयर करूं वो वीडियो आपकी मिस ना हो। और हम जल्द मिलते हैं किसी और नई वीडियो के साथ।